सभी बच्चे बार बार एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि विशाल सर आप कहां हैं, तो बच्चों मैं कहीं नहीं गया हूं, मैं हूं आपके अपने channel study with Vishal sir पे, जहां पे मैं क्लास 9, 10, 11, 12 सभी को पढ़ाऊंगा, ऑल द सब्जेक्ट्स। और गाइज अब आप 10th से 11th में जा चुके हो तो what are you waiting for, आपके क्लासेस अभी अभी शुरू किए हैं मैंने, देख सकते हो आप सारे सब्जेक्ट के नोट्स आपको मिल रहे हैं। अभी भी देरी नहीं हुआ है, जल्दी ज्वाइन करो, बिकॉज यहां कोई पेड कोर्सेज नहीं है, कोई पैसे नहीं देने हैं, सिर्फ ज्वाइन करना है। तो इस चैनल का लिंक कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे है, पिन किया हुआ है, जल्दी से जाओ चैनल को SBSCRIBE करो and be ready for the new revolution. Hey guys, once again welcome back, this is me your Vishal sir. तो गाइस रिजल्ट निकलते के साथ में ही बच्चे, बहुत सारे बच्चे जो अपने मार्क्स से खुश नहीं थे, सबका एक ही सवाल उठ खड़ा हुआ कि सर copy Rechecking के लिए हम कैसे जा सकते हैं, हम अपना आंसर शीट कैसे दे सकते हैं, हम अपने मार्क्स से खुश नहीं है, हमने जितना सोचा था उतना मार्क्स नहीं आया, टीचर ने अच्छा मार्क्स नहीं दिया, तो ये प्रोसेस कब शुरू होगा? गाइज अब देर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको Rechecking, copy rechecking process जो है, whole process step by step आपको मैं बताऊंगा कैसे करना है, क्या करना है। और सीबीएसई ने तो अब तो सर्कुलर भी जारी कर दिया है। सीबीएसई ने एक बहुत बड़ा सर्कुलर जारी किया है। सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप मेन वेबसाइट पे जाते हो तो आप देखोगे सीबीएसई ने ये सर्कुलर जो है वो जारी कर दिया है, circular regarding verification photocopy revaluation 2022 term 2 class 10 12 दोनों के लिए सर्कुलर जारी कर दिया है। अब एक खास बात देखो, जब आप इस सर्कुलर को डाउनलोड करोगे और देखोगे तो वो तो खैर मैं आपको एक्सप्लेन कर ही दे रहा हूं, ठीक है। ये है वो क्लास 10 का टर्म 2 का नोटिस जारी कर दिया है सीबीएसई ने। लेकिन बहुत सारे बच्चों को मन में कंफ्यूजन है, सबका सवाल ये होता है या सब मैक्सिमम 99% बच्चे सोचते हैं कि डायरेक्ट हम copy Rechecking के प्रोसेस में हम जा सकते हैं, क्या ये सही है? बहुत सारे यूट्यूबर इसको लेकर के कंफ्यूजन भी शायद उनको भी है, तो उन्होंने दूसरे बच्चों को भी वही फैला दिया। लेकिन गाइज मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये प्रोसेस अगर आप सोच रहे हो कि आप डायरेक्ट copy Rechecking पे जा सकते हो, ये आपका गलतफहमी है, ऐसा नहीं हो सकता। आपको 3 स्टेप प्रोसेस पे चलना पड़ता है, 3 स्टेजेस में चलना पड़ता है और बारी-बारी करके जाना पड़ता है, आप डायरेक्ट नहीं जा सकते। तो क्या है ये सर्कुलर, जल्दी से समझते हैं and please share this video, क्योंकि कल भी हम आपके साथ थे, आज भी मैं हूं और हमेशा रहूंगा, ना सिर्फ पढ़ाने में बल्कि आपको गाइडेंस देने में, आपके आगे भी लाइफ में। और यस, NDA, NEET, JEE सब की तैयारी हम आपको करवाएंगे अपने main channel study with Vishal sir में, तो आप जल्दी से ज्वाइन कर लो। अब ये क्या है, अब सीबीएसई ने ये कल नोटिस किया, डॉक्टर संयम भारद्वाज का साइन किया हुआ नोटिस है, और इसमें क्या लिखा हुआ है कि भाई कॉपी इवैल्यूएशन जो है वो बहुत अच्छे ढंग से जारी किया गया है, बहुत अच्छे ढंग से हुआ है, बट स्टिल स्टूडेंट्स जो चाहते हैं, स्टूडेंट्स जो चाहते हैं कि वो अपने आंसर शीट को देखना चाहते हैं, ठीक है, आंसर बुक को जाना देखना चाहते हैं, कॉपी वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स कैसा हुआ, Rechecking के लिए जाना चाहते हैं, तो वो अप्लाई कर सकते हैं, बट वेरी केयरफुली, ठीक है। और यहां पे सीबीएसई ने साफ-साफ बताया कि accordingly given below are the modalities and schedule for the secondary school examination class 10। तो तीन प्रोसेस हैं बच्चों, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, ध्यान से सुनना मैं अभी जो बता रहा हूं, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, ऑब्टेनिंग यानी कि स्कैन्ड फोटोकॉपी, आप अपने जो आपने एग्जाम लिखा था ना उसका स्कैन्ड कॉपी आप मंगवा सकते हो, रीवैल्यूएशन ऑफ आंसर्स, ठीक है। अच्छा यहां पे मैं आपको एक बात बता दूं, ये क्लास 10 और 12 दोनों के लिए लागू है, आप दोनों क्लास के बच्चे के ऊपर में सेम है, सिर्फ जो चार्जेस है ना कॉपी चेकिंग का, Rechecking का, वो अंतर है, वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो पहले आप यहां देख लो। तो यहां पे जैसा मैंने अभी कहा था, आप Step by Step चल सकते हैं। ये है Step बाय Step 1, ये है Step 2 और ये है Step 3। मतलब आप कोई बच्चा सोच रहा है कि मैं डायरेक्ट copy rechecking के लिए जा सकता हूं तो वो गलत सोचेगा, सोच रहा है। अगर वो सोच रहा है कि मैं डायरेक्ट Apply कर सकता हूं अपना आंसर शीट का फोटोकॉपी के लिए तो वो गलत सोच रहा है। Step by Step प्रोसेस से आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन वे में आप अपना एप्लीकेशन प्रोसेस करते हो और वो भी एक स्पेसिफिक डेट शेड्यूल के अंदर में, मतलब एक डेट दिया जाता है उसी। और मैं आपको बता दूं बच्चों, ये डेट बहुत कम होता है तो आपको पूरी तरह से तैयार रहना होगा। अभी जो मैं डेट बताऊंगा और जैसे ही सीबीएसई का ऑनलाइन विंडो ओपन होगा आपको तुरंत से Apply करना होगा ऑनलाइन वे में। ओके, डेफिनेटली गाइज, ये तो आप भी समझ रहे हो बच्चों कि जो भी आप प्रोसेस जाओगे कॉपी वेरिफिकेशन के लिए या किसी भी चीज के लिए तो आपको कुछ चार्जेस लगेंगे। तो वो चार्जेस जो आप ऑनलाइन पे करोगे वो करोगे credit card, debit card, net banking के थ्रू करोगे। इसके अलावा कैश या पोस्टल ऑर्डर या डीडी या मनी ऑर्डर, चेक, ये सब कोई भी चीज एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है। ओके, अब यहां पे कहा जा रहा है कि एक single application for each step, मतलब तीन Step है ना, मैंने अभी आपको बताया था तीन स्टेप्स हैं, ठीक है। देखो मैं एक बार फिर से दिखा दे रहा हूं, ये तीन स्टेप्स हैं। वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स पहला Step, दूसरा Step ऑब्टेनिंग फोटोकॉपी, आपका फोटोकॉपी मांग, मा, ये आप जो मांग कर रहे हो, कॉपी रीएवैल्यूएशन, ये तीन Step. तो हर Step के लिए आपको एक सिंगल एप्लीकेशन ही सबमिट करना है, ठीक है। तो अब आपको ये पहले से ही डिसाइड कर लेना होगा कि आप जो copy rechecking या वेरिफिकेशन या फोटोकॉपी जो भी आप मांग रहे हो तीनों Step में से जो भी, वो किसी एक सब्जेक्ट के लिए मांग रहे हो या मल्टीपल सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है। ओके, और सबसे एक खास बात याद रखना होगा कि जब आप इन चीजों के लिए जा रहे हो ना, तो एक बात का बस ध्यान रखना, अगर आपका copy rechecking, रिवैल्यूएशन बोल लो, copy rechecking बोल लो, जो भी बोलो, इसके लिए जब आप जाते हो ना तो एक नंबर का भी डिक्रीज, पॉइंट नंबर 6 पे ध्यान दीजिए, एक नंबर का भी अगर घट गया, बढ़ गया तो बढ़ गया, आपको नया मार्कशीट मिलेगा, आप पुराना मार्कशीट सरेंडर कर दोगे, नया मार्कशीट आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर एक मार्क्स भी घटा तो भी आपको आपका मार्कशीट जो अभी वाला है वो सबमिट करना होगा और घटा हुआ मार्कशीट आपको आएगा। तो घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है, इस चीज को आप लोग सोच समझ करके ही कीजिएगा, ठीक है। आपको वो मार्क्स एक्सेप्ट करना होगा, आप चैलेंज नहीं कर सकते और प्रोसेसिंग चार्जेस नॉन रिफंडेबल हैं, ठीक है। अब आते हैं verification of marks, first step जो शुरू हो गया, ठीक है। अब वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स क्या हो रहा है, ये आपको, आप क्या करोगे, 500 रुपीज पर सब्जेक्ट है, पहला बात ये आपका 500 रुपीज पर सब्जेक्ट है, ठीक है। इसमें आप क्या कर सकते हो कि पहला बात आपको जैसे मैंने बताया कि in case of change of marks, अगर आपका एक भी मार्क्स घटता बढ़ता है तो आपको जो आपका ऑफिशियल, आप जो ईमेल आईडी से आप सब कुछ काम करोगे उस पर आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। ओके, अब यहां पे जल्दी से आगे बढ़ते हैं, इसका डेट्स मैं बताऊंगा, डेट सबसे नीचे में आया हुआ है, लेकिन यहां पर आप देख लो जिनको कंफ्यूजन है कि सर क्या तीनों Step में चलना पड़ेगा, तो आप इसको ठीक से देखो। Only those candidates who will apply for verification of marks online will be eligible. देखो जो कॉपी वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए जाएंगे जो बच्चे, उन्हीं को मौका मिलेगा for obtaining photocopy of answer books.
आंसर बुक्स मैंने पहले ही कहा, आप जो तीन स्टेप्स है ना, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स और फोटोकॉपी का डिमांड या लास्ट प्रोसेस copy rechecking, या बीच से नहीं घुसा सकते, तीसरा स्टेप किसी ने उठा लिया, कौन पैसा खर्च करेगा दो स्टेप पे, वो नहीं हो सकता, आपको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए पहले ही बोल दिया गया। अब यहां पर सेकंड स्टेप आ गया आपका, क्या चीज का, फोटोकॉपी, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स का प्रोसेस मैंने बता दिया, पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट। अब यहां क्या है, यहां पर जो बच्चों हैं ये आपको क्या चार्जेस है मैं आपको देखो दिखा देता हूं, ठीक है। ओके, ये देखिए यहां भी आपको फिर एक डेट निकलेगा वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए, ठीक है, और सॉरी फोटोकॉपी के लिए आपको वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स आपने अप्लाई किया था, अब आपको नेक्स्ट डेट पर आपको फिर से अप्लाई करना होगा उसी सब्जेक्ट या जिन जिन सब्जेक्ट्स के लिए आप कर रहे हो वहां पे आप अप्लाई करोगे, फोटोकॉपी के लिए आप अप्लाई करोगे। और यहां भी आपको पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट लग रहा है फॉर क्लास टेन, क्लास ट्वेल्व के केस में ये सात सौ रुपया है, ठीक है। मैं भी आपको दिखा दूंगा वो एप्लीकेशन, ठीक है, ओके। और फिर ये ध्यान रखना कि एक ही एप्लीकेशन में आपको सारा चीज डिसाइड करना है कि आप एक सब्जेक्ट के लिए जाना चाहते हो या कई सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। ये नहीं करना कि एक मैथ्स के लिए एक अलग एप्लीकेशन भरा, साइंस के लिए एक अलग एप्लीकेशन भरा, ऐसा नहीं हो सकता। एक ही एप्लीकेशन, एक सब्जेक्ट या कई सब्जेक्ट्स, वो आपका चॉइस है, ठीक है, ओके। अब यहां पे फिर से देखो क्या कह रहा है कि इफ द लास्ट पॉइंट, ये इसको आप जरा सा ध्यान से देख लो, if the candidates desires to challenge the marks awarded to any question. अब आपने देखो, आपने वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए अप्लाई किया था, सेकंड स्टेप में आपने फोटोकॉपी मंगवा लिया, आपको स्कैंड फोटोकॉपी मिलेगा, बस उसमें जो एग्जामिनर है उसका आइडेंटिटी छुपाया हुआ रहता है। अब जब आपको ये मिल गया ना, तो इसमें आपको देखना है, जब आप देखोगे हाँ भाई मेरा क्वेश्चन नंबर वन ऐसा था, टू अच्छा था, नहीं दो नंबर क्वेश्चन नंबर टू में मैंने बहुत अच्छा लिखा लेकिन टीचर ने मार्क्स कम दिया, तो मतलब आप चैलेंज करना चाहते हो। तो अगर आप चैलेंज करना चाहते हो मार्क्स को, तो आपको अप्लाई करना पड़ेगा थर्ड स्टेप के लिए। ये है आपका थर्ड स्टेप, ये देखो यहां है स्टेप नंबर थ्री, ठीक है, third step revaluation of evaluated answer books. तो आपको जो देखो, और यहां भी देख लो कि ये स्टेप में वही बच्चे जा सकते हैं, only those candidates who have applied for obtaining a photocopy of evaluated answer book shall be eligible to apply for reevaluation, ठीक है। और यहां आपको एक क्वेश्चन के चेकिंग के लिए, चैलेंज के लिए आपको सौ रुपए लगेगा, ठीक है, सौ रुपए लगेगा एक, एक क्वेश्चन पूछ, एक क्वेश्चन को चैलेंज करने के लिए, ठीक है। और जैसे मैं बोल चुका हूं, ये देखो decrease even one by by one marks shall be affected, ठीक है, और इसको आप कहीं अप्लाई नहीं कर सकते। अब सीधा सीधा डेट्स पर आ जाओ भैया, ये है क्लास टेन का, ध्यान से देखो क्लास टेन का, मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं ताकि सब आ जाए इसमें। यस, ये देखो क्लास टेन का, ठीक है, ये आपका सब कुछ दे रहा है। तो पहला स्टेप ऑनलाइन अप्लाइंग, ऑनलाइन जो आप करोगे वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए, इसका डेट दिया गया है छब्बीस तारीख से लेकर के अट्ठाईस, छब्बीस टू अट्ठाईस जुलाई, ठीक है, पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट। और ये अट्ठाईस तारीख ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन आधी रात तक आप मतलब अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद में सेकंड स्टेप जब आप जाओगे, ये है सेकंड स्टेप, इसमें आप फोटोकॉपी के लिए जो आप अप्लाई करोगे ये भी ऑनलाइन अप्लाई करोगे। इसका 8 अगस्त से शुरू है और ये 9 अगस्त, सिर्फ दो दिन का टाइम दिया गया है। पांच सौ रुपया पर आंसर बुक, ध्यान दीजिए, ठीक है। और थर्ड स्टेप में आप क्या चीज के लिए अप्लाई करोगे, copy Rechecking के लिए, और इसका डेट क्या दिया गया है, तेरह अगस्त, तेरह अगस्त से लेकर के चौदह अगस्त, मतलब दो दिन का। और यहां पे क्या है, पर क्वेश्चन हंड्रेड सब्जेक्ट, पर क्वेश्चन हंड्रेड रुपीज, ठीक है। अब मैं ट्वेल्थ वालों का भी दिखा देता हूं क्योंकि बाद बाकी सब कुछ सेम है, सिर्फ ट्वेल्थ का जो चार्जेस है वो थोड़ा सा अंतर है, ठीक है। ये देखो, ये देखो आप, ये है, मैं आपको दिखा दे रहा हूं, ये देखो क्लास ट्वेल्व, ठीक है, क्लास ट्वेल्व के लिए है ये, यहां सब कुछ वही है। Applying first step, verification of marks आपको जाना होगा, ये फर्स्ट स्टेप है आपका, और इसमें आपको छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीन डेट पर सब्जेक्ट 500। सेकंड स्टेप में सिर्फ यहां ज्यादा चार्जेस है, फोटोकॉपी जब आप डिमांड करोगे ना तो यहां पे पर आंसर बुक आपको मिलेगा सात सौ रुपये, और तारीख कितना है, आठ, आठ अगस्त से नौ अगस्त, ठीक है। और थर्ड स्टेप जो होगा आपका, ये है सेकंड स्टेप, ये है third step, copy rechecking तेरह अगस्त चौदह अगस्त पर क्वेश्चन हंड्रेड रुपीज। तो गाइज ये है सारा scenario, step by step process. I hope कि आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। बिल्कुल देरी नहीं करो, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो be ready for that thing. And yes, as I said कि अब देरी नहीं करना है, पढ़ाई हमें करना है। आपका कंपार्टमेंट आया है, आप अपने मार्क्स से खुश नहीं हो, जो भी कुछ है, जो भी सिनारियो है, अब सब में आगे बढ़ो और आगे बढ़ करके छा जाओ। Study With Vishal Sir नए रूप में शुरू हो चुका है आप सभी की मदद के लिए। So be ready with me to bring a new revolution in the whole YouTube. हम लाएंगे रेवोल्यूशन, कोई चार्जेस नहीं, कोई पैसे नहीं। क्लास नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व सबको बता दो, Vishal sir is once again back. जय हिंद, जय भारत।